Welcome to our channel the SR Academy. आज हम लोग देखने वाले हैं previous year important question paper जो 21-22 का है। ये एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चलिए इसको देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, यदि किसी अवतल दर्पण की फोकस दूरी एफ है और इसकी वक्रता त्रिज्या आर है तो बताइए इसमें दोनों में क्या संबंध है। जैसे कि इसके पहले वाले सेट में भी हम लोग देखे हैं कि क्या संबंध होता है, एफ बराबर आर बाई टू। ठीक है, यहाँ पे बड़ा एफ नहीं छोटा एफ होगा, याद रखिएगा। तो देखिए यहाँ पे देखिए फॉर्मूला होता है एफ बराबर आर बाई टू। एक और फॉर्मूला अगर हम देखेंगे यहाँ से निकाल के, आर बराबर टू एफ। ठीक है, तो यही दोनों संबंध होता है एफ और आर में। अब क्वेश्चन देखते हैं, लिखा है <clears throat> पहले लिखा हुआ है आर बराबर एफ बाई टू, पॉसिबल नहीं है। एफ बराबर आर बाई टू ये पॉसिबल है, आर बराबर एफ नहीं पॉसिबल है, यानी कि फर्स्ट का ऑप्शन कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं, शायद आप सभी को मालूम होगा। प्रकाश के परावर्तन के जो है वो दो नियम होते हैं। ठीक है, प्रकाश का परावर्तन हो या प्रकाश का अपवर्तन हो, दोनों का दो ही नियम होता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आते हैं, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब कैसा होता है। समतल दर्पण जिसका नॉर्मली हम लोग घर में उपयोग करते हैं, तो उसमें हमारा जो प्रतिबिंब होता है वो किस प्रकार का बनता है। ऑप्शन दिया है वास्तविक, काल्पनिक, दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो समतल दर्पण जो प्रतिबिंब बनती है उसे हम लोग काल्पनिक प्रतिबिंब कहते हैं, क्योंकि उसे पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, वाहनों में पश्च दृश्य दर्पण के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है। वाहन में दो तरह के दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है। एक होता है पश्च दृश्य दर्पण। तो पश्च दृश्य दर्पण का मतलब क्या होता है? पश्च दृश्य दर्पण का अर्थ होता है साइड मिरर, और दूसरा होता है फ्रंट में, यानी हेडलाइट में जो इस्तेमाल करते हैं। तो वाहन जो भी चलाते हैं उसके जो साइड मिरर में होता है, यानी पश्च दृश्य दर्पण में होता है, वो उत्तल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि हेडलाइट में अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है। याद रखिएगा, दोनों सवाल पूछा जाता है। मेरे पास अगला क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिया है, जल, कांच, प्लास्टिक और मिट्टी, और पूछा गया है कि इसमें से किसका उपयोग हम लोग लेंस बनाने में नहीं कर सकते हैं। तो इसमें से जो मिट्टी का है इसका इस्तेमाल लेंस बनाने में नहीं किया जा सकता। चलिए आगे देखते हैं, काल्पनिक प्रतिबिंब होता है। तो काल्पनिक प्रतिबिंब किसे कहते हैं? काल्पनिक बोलिए, आभासी बोलिए, ये दोनों सेम है। तो जो काल्पनिक प्रतिबिंब होता है वह हमेशा सीधा होता है। ठीक है, काल्पनिक प्रतिबिंब कैसा होता है? सीधा होता है, जबकि वास्तविक प्रतिबिंब जो होता है वो उल्टा बनता है।
अगला सवाल लिखा है, यदि एफ का वैल्यू है दिया हुआ है 12 सेंटीमीटर, तो पूछ रहा है आर का वैल्यू कितना होता है। तो हम लोग अभी देखे हैं आर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है। देखिए आर बराबर टू एफ होता है। देखिए यहाँ पे, यानी हम लोग को पूछा गया है कि सर आर कितना होगा, तो आर निकालने का फॉर्मूला क्या है, एफ बराबर बट्टा सॉरी एफ बट्टा नहीं है, टू एफ, ठीक है। तो इसको हम देखेंगे दो गुना बारह कितना हो जाएगा, चौबीस। ध्यान रखिएगा बस ये दो फॉर्मूले पूछा जाता है। अगर आपसे <clears throat> एफ पूछता तो आर दिया हुआ रहता तो आर बाई टू कर देते, आर पूछा है तो टू एफ कर देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। देखिए अभी हम बताए थे गाड़ी में दो तरह के दर्पण का इस्तेमाल करते हैं। एक होता है साइड मिरर, गाड़ी के जो साइड मिरर में इस्तेमाल करते हैं जो लगा रहता है, और एक होता है उसका हेडलाइट में, तो उसका जो हेडलाइट होता है जिसे हम लोग कहते हैं अग्रदीप, और साइड मिरर जो होता है पश्च दृश्य दर्पण। तो हमेशा ध्यान रखने वाली बात है कि जो गाड़ी होता है उसमें दो तरह के दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है। एक होता है साइड मिरर के तौर पर, तो साइड मिरर जिसे हम लोग पश्च दृश्य दर्पण कहते हैं उसमें उत्तल का इस्तेमाल करते हैं, जबकि अग्रदीप में हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं, अवतल का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जो फर्स्ट वाला जो आंसर है ये हो जाएगा इसका अग्रदीप दर्पण के रूप में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन पर आते हैं। अवतल लेंस के सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब हमेशा कैसा बनता है? तो अवतल लेंस जरा देखिएगा, अवतल लेंस होता कैसे है। देखिए इस प्रकार का जो लेंस होता है, मतलब वैसा लेंस जो किनारों की अपेक्षा बीच में पतली होती है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, <clears throat> अवतल लेंस कहते हैं। ये इसका मुख्य अक्ष है, ठीक है, ये इसका क्या है, मुख्य अक्ष है। अब जरा सुनिएगा, तो इसमें पूछा है कि अवतल लेंस में रखे अगर कोई भी वस्तु रखा रहे इसमें कैसा प्रतिबिंब बनता है। तो आप लोग जरा समझिएगा, अवतल लेंस में दो तरह का प्रतिबिंब बनता है, जब वस्तु को अनंत में रखा जाता है तब, या जब अनंत और ये ध्रुव पी के बीच में रखा जाता है तब। पी नहीं, प्रकाशीय केंद्र ओ, लेंस में ओ हो जाता है, प्रकाशीय केंद्र ओ, इन दोनों के बीच में रखता है। दोनों ही स्थिति में वो आभा, सॉरी, दोनों स्थिति में वो आभासी बनती है और सीधा बनती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा वन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस में है, डायोप्टर किसका एसआई मात्रक है? तो डायोप्टर जो है वो लेंस की शक्ति का एसआई मात्रक है, ठीक है, यानी कि पी, जिसे हम लोग लास्ट क्लास में भी देखे थे, पी होता है, क्षमता को दिखाते हैं पी से, और उसका एसआई मात्रक क्या होता है, डायोप्टर, ठीक है। <clears throat> क्वेश्चन नंबर ग्यारह में पूछा गया है टू डी क्षमता वाले लेंस की फोकस दूरी बताइए। तो यहाँ देखिए लेंस तो बोला है, लेकिन इसमें कौन सा लेंस बोला है पता नहीं है, तो माइनस प्लस में कोई कंफ्यूजन नहीं है, ठीक है। अगर यहाँ माइनस दिया होता तो अवतल हो जाता, प्लस दिया है तो उत्तल है। हो सकता है कभी कभी ऐसा पूछ देगा टू डी क्षमता वाले लेंस दिया हुआ है, बताइए किस प्रकार का लेंस होगा, तो प्लस दिया हुआ है तो हम लोग उत्तल मार देंगे, ठीक है। तो इसका आंसर निकालते हैं। जैसे कि आपको मालूम है कि हम लोग मीटर और सेंटीमीटर दोनों में निकालते हैं, तो यहाँ ऑप्शन देखिए मीटर में दिया है कि सेंटीमीटर में दिया है। अगर सेंटीमीटर में दिया तो सेंटीमीटर का फॉर्मूला यूज़ करेंगे, जैसे कि हम कल बताए थे दो फॉर्मूला होता है क्षमता निकालने का, P इक्वल टू क्या होता है वन बाई एफ। दो फॉर्मूला नहीं होता है, एक्चुअल में एक ही फॉर्मूला है, लेकिन उसको आसान करने के लिए दो शब्दों में तोड़ दिए हैं ताकि इजी हो जाएगा। एक ये फॉर्मूला भी इस्तेमाल हो जाएगा और एक अगर हम लोग देखें तो ये वाला भी हो जाएगा hundred by F. Hundred by F actual में वही है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। आसान होता है बच्चों के लिए कि अगर सेंटीमीटर में निकालना है तो ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे और मीटर में निकालना है तो ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो सेंटीमीटर में सारा दिया हुआ है, तो चलिए देखते हैं। पावर दिया हुआ है टू डी, मतलब कि दो सेंटीमीटर का यूज़ करेंगे तो हंड्रेड वाला फॉर्मूला यूज़ करते हैं, बाई एफ हो गया, तो ये एफ को हम इधर भेज दें, यानी क्या हो जाएगा F equal to hundred by two, और आपको मालूम है काटने पर कितना आएगा फिफ्टी, तो देखिए कहीं ना कहीं होगा फिफ्टी सेंटीमीटर में आएगा। क्वेश्चन नंबर बारह में आते लिखा आंखों के रंगीन भाग को क्या कहते हैं। हमारे आंखों में एक कलर पार्ट है जो रंगीन होती है, उसे आइरिस कहा जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह में आते हैं, मानव नेत्र के जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है उसे क्या कहते हैं, तो उसे रेटिना या तो दृष्टिपटल कहते हैं। इससे पहले वाले सवाल में भी हम लोग देखे थे। क्वेश्चन नंबर चौदह में आते हैं, लिखा है नीचे दिए गए समीकरण में कौन सी रासायनिक अभिक्रिया हो रही है। जब ध्यान से देखिए, इसमें एक अभिकारक है जो टूटकर दो या दो से अधिक अभिकारक का उत्पाद का निर्माण करती है। तो हम लोग डेफिनेशन में पढ़े हैं वैसी रासायनिक अभिक्रिया जिसमें एक अभिकारक टूटकर या विखंडित होकर दो या दो से अधिक उत्पाद का निर्माण करती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, वियोजन अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं, वियोजन। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे आते हैं। <coughs> पंद्रह में लिखा है कि इसमें बताइए आप संतुलित कौन है। चलिए मिलाते हैं। Na इस एरो के देखिएगा, इस एरो के इधर अपोजिटली देखिएगा, तो इसमें Na दो है लेकिन यहाँ पे नहीं है, तो ऐसे पता चल गया कि ये संतुलित नहीं है। इसमें देखते हैं एल्यूमिनियम यहाँ पे चार है, एल्यूमिनियम यहाँ पे चार है, ठीक है। ऑक्सीजन देखते हैं तो ऑक्सीजन यहाँ पे चार हो गया, दो और दो चार, लेकिन यहाँ पे कितना हो गया, ये छः हो गया। तो पॉसिबल है नहीं, ये भी नहीं है।
कॉपर देखते हैं, सी यू यहाँ पे एक है और यहाँ पे दो है, तो ये भी नहीं है। इसको चेक करते हैं तो जेड एन एक है, यहाँ भी जेड एन एक है, सी यू एक है, सी यू एक है, एस एक है, एस एक है, ओ फोर ओ फोर, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, कोई दिक्कत है इसमें? ये ऑप्शन को देखिए, चार ऑप्शन दिया हुआ है आपके पास। अब पूछ रहा है कि बताइए किसमें, यानी किस पदार्थ में उपचयन हो रहा है। उपचयन का माने ऑक्सीजन का बढ़ना और अपचयन का माने ऑक्सीजन का घटना। तो अब यहाँ देख के बताइए किसमें हो रहा है। पहले देखिए क्या पूछा गया, बढ़ने वाला, तो बढ़ किसमें रहा है बताइए। या सीओ कर दिया है, पी बी सी ओ, तो सीओ नहीं होना चाहिए क्योंकि कॉपर है, तो सी यू ओ होना चाहिए। तो यहाँ से यहाँ में अगर देखा जाए तो याद रखिएगा सी यू ओ है, ठीक है, सी यू ओ है, कॉपर ऑक्साइड हो जाएगा। तो इसका आंसर जो हो जाएगा आपका ये हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा। चेक कर लीजिएगा एक बार, चेक क्या करना है इसमें मैंने ठीक कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह में आते हैं, विकृत गंधिता कौन सी अभिक्रिया के कारण होती है? तो उपचयन के कारण होती है, यानी ऑक्सीजन के बढ़ने के कारण होती है। चूने से सफेदी करते समय चूना में पानी डालने पर ऊष्मा निकलती है। जैसे आप लोग को मालूम होगा, हम लोग दीपावली के टाइम पे क्या करते हैं कि दुकान से चूना पाउडर लाते हैं और पानी में मिलाते हैं। पानी में जब मिलाते हैं तो उसमें क्या होता है कि ऊष्मा निकलती है। तो याद रखने वाली बात है, जिसमें से ऊष्मा निकलती है उसे ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया। और ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया जब भी होती है तो उसे संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऊष्मा क्षेपी संयोजन अभिक्रिया। ठीक है, तो ऊष्मा क्षेपी, ऊष्मा शोषी तो होगा नहीं, ऊष्मा शोषी पॉसिबल नहीं है। ऊष्मा क्षेपी, ये देखिए दोनों ऑप्शन तो सेम कर दिया। वियोजन होगा नहीं, वियोजन अभिक्रिया नहीं होती है। संयोजन होगा लेकिन शोषी नहीं होगा, क्षेपी होगा, ये नहीं हो जाएगा। और ये दोनों ऑप्शन जो सेम रखा हुआ है, तो आप किसी एक में मार दीजिए। ऊष्मा क्षेपी, क्योंकि ऊष्मा निकलती है, संयोजन तो होता ही है, क्योंकि ऊष्मा क्षेपी होगा तो संयोजन होगा, ऊष्मा शोषी होगा तो वियोजन होगा। लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डालने पर कॉपर सल्फेट के रंग जो है वो बदल जाता है। ठीक है, ये कौन सी अभिक्रिया होती है? तो जरा देखिए, लोहे की कील का मतलब क्या है? एफ ई, और इसमें अगर बोला कॉपर सल्फेट, तो कॉपर सल्फेट माने सी यू एस ओ फोर। तो इसमें होता क्या है कि एफ ई जो है सी यू को हटा देती है और इसकी जगह पे क्या बनाता है? F E S O four.
F E S O four बनाती है और साथ ही साथ सी यू को निकाल देती है। तो कौन सी अभिक्रिया हो रही है? विस्थापन अभिक्रिया हो रही है। मैंने अधिक अभिक्रियाशील धातु कम अभिक्रियाशील धातु उसके यौगिक से हटा देती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीस पे आते हैं, निम्नलिखित में कौन सा प्राकृतिक सूचक है? तो ये पिछले वाले में भी था, लिटमस होगा। पूछा है निम्नलिखित में से किस पदार्थ में लिटमस पत्र जो है लाल नहीं करेगा? तो नीला से लाल कौन करता है? अम्ल करता है। ठीक है, नीला से लाल कौन करता है? अम्ल करता है। तो जरा देखिए एच सी एल अम्ल है मैंने करेगा, ये भी अम्ल है करेगा, और ये भी अम्ल है ये करेगा, तो कौन नहीं करेगा? तो ये ऑप्शन हो जाएगा डी। ठीक है, अम्ल लाल से नीला नहीं करता है, ठीक है, नीला से लाल करता है, तो कह रहा है लाल नहीं हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी में। क्वेश्चन नंबर बाईस पे आते हैं, दिए गए किस विलयन में क्रिस्टल का जल मौजूद है? क्रिस्टल का जल का मौजूद है यौगिक के साथ जल का कोई अनुपात होना चाहिए। तो इसमें देखिए केवल यौगिक है, केवल यौगिक है, देखो यौगिक के साथ देखिए पानी की मात्रा है, तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, जिसे क्रिस्टल का जल कहते हैं। अग्निशामक यंत्र में किस लवण का उपयोग किया जाता है? तो यह है sodium hydrogen carbonate, option number A. Question number चौबीस पे आते हैं, जल की अनुपस्थिति में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल अपना अम्लीय गुण क्यों नहीं दिखाता है? क्योंकि अम्ल जो होती है उसमें एच आयन होता है, ठीक है, लेकिन जब तक ये जल में घुलेगा नहीं इसमें से मौजूद H प्लस आयन अलग होगा नहीं, इसलिए हो जाता है। तो ऑप्शन पढ़ते हैं, उसमें H ion, H plus ion उपस्थित होता होता है, उसमें एच आयन उपस्थित नहीं होता, गलत है। इसमें क्लोराइड होता है, उदासीन हो जाता है, इसमें क्लोराइड उपस्थित होता है, नहीं ऐसा तो नहीं है, आप इसमें आंसर उस तरह नहीं देना चाहिए थे, क्योंकि यहाँ पे आंसर इसका हो जाएगा कि जल की अनुपस्थिति में H प्लस आयन अलग नहीं हो पाता है, ठीक है, क्योंकि अम्ल रहता ही है, तो ये उदासीन हमको नहीं लगता है कि H प्लस आयन उपस्थित हो रहता है, तो रास्ता तो करेगा ही। ये ऑप्शन उस तरह सेटिस्फाइंग वाला नहीं दिया हुआ। इसका आंसर क्या है कि जल की अनुपस्थिति में क्यों नहीं करता है? क्योंकि जल की अनुपस्थिति में H प्लस आयन जो है वो अलग नहीं होता, जब तक अलग नहीं तब तक वो चार्जेबल दिखाएगा नहीं, तो ऑप्शन हमको ठीक नहीं लग रहा है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे आते हैं, आपके पास ए बी सी डी करके दिया हुआ है, यौगिक है, और इसमें पूछा है सबका पीएच मान है, तो पूछा है कि इसमें बताइए कौन अम्ल है। देखिए ए दिया हुआ है आपका दो, बी दिया हुआ है सात, डी दिया हुआ है दस, और सॉरी सी दिया हुआ है दस, सी दिया हुआ है आपका दस और डी दिया हुआ है चौदह। तो पूछा गया बताइए इसमें कौन अम्ल है। तो अम्ल के बारे में आपको कल बताए थे कि इधर होता है ज़ीरो, पीएच स्केल की अगर बात की जाए, इधर होता है चौदह और बीच में होता है सात। जो सात से कम होता है वो अम्ल होता है, सात से ज़्यादा होता है उसे क्षारक कहता है, जिसका सात होता है वो उदासीन होता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे पूछा है अम्ल के बारे में, तो सात से कम होना चाहिए, तो दो है, तो दो किसका है, ए का, तो आंसर हो जाएगा ए। देखिए यहाँ पे ये जो है क्या रहा है, सूर्य का प्रकाश है, चाइना डिस्क डाला हुआ है और सिल्वर क्लोराइड है, तो सिल्वर क्लोराइड A G C L two होता है, ए जी सी एल टू, और इसका अभिक्रिया हो रहा है, अभिक्रिया हो रहा है सूर्य की उपस्थिति में, तो जाहिर सी बात है A G O plus C L, C L में टूटेगा। ये कौन सी अभिक्रिया है, वियोजन अभिक्रिया है। आप चैप्टर वन निकालिएगा, इसमें एग्जाम्पल दिख जाएगा। अगले सवाल पे आते हैं, शरीर में उत्पन्न हानिकारक अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने की प्रक्रिया क्या कहलाती है, उत्सर्जन होता है। चलिए आगे देखते हैं। प्रकाश संश्लेषण में होने वाली ऑक्सीजन गैस किस यौगिक के टूटने के फलस्वरूप बनती है, तो जल का टूटने से बनती है। ठीक है, अमीबा में किस प्रकार का पोषण होता है, अमीबा में जो होती है वो प्राणी समभोजी पोषण होता है। ठीक है, अगला सवाल है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो लार में जो है वो टाइलिन का एंजाइम पाया जाता है। ठीक है, लास्ट दस सवाल बचा है, जल्दी से कहीं देख लेते हैं। श्वसन प्रक्रिया में पायरुवेट का कार्बन डाइऑक्साइड और जल, जल और ऊर्जा में विखंडन होता है, कहाँ पर होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ठीक है, जो पायरुवेट है वो कार्बन डाइऑक्साइड में और जल में टूटती है, ऊर्जा निकालती है, तो ये आपका हो जाता है माइटोकॉन्ड्रिया में। पौधों में जल तथा खनिज लवण का वहन कौन करता है, ठीक है, पौधों में दो तरह के संवहन ऊतक पाए जाते हैं, एक होता है जाइलम, एक होता है फ्लोएम। जाइलम क्या करता है, जल और खनिज लवण का वहन करता है, जबकि जो फ्लोएम होता है बनने के बाद पदार्थ का वहन करता है। तो इसमें जल और खनिज लवण का वहन पूछा गया है, तो जाइलम। ठीक है, किसी समष्टि, समष्टि का मतलब होता है जीव, उसका अस्तित्व बनाए रखने के लिए कौन सी प्रक्रिया जरूरी है, तो जनन आवश्यक है। अगर जनन नहीं करेगा तो समष्टि का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। यह चित्र दिया गया है और ये पूछ रहा है कि किस प्रकार का वो जनन यहाँ पे दिखाया गया है, तो मुकुलन नहीं है, विखंडन में नहीं, द्विखंडन में नहीं है, वो पुनरुद्भवन है। ठीक है, मैंने तोड़ देने से अलग अलग हिस्सों में इसका शरीर का विकास हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर आते हैं आपका पैंतीस पे, परागकण का एक पुष्प से दूसरे पुष्प में स्थानांतरण होना क्या कहलाता है? तो इसका होता है परागण। ठीक है, एक पुष्प से दूसरे पुष्प में जाना परागण कहलाता है। माँ को सॉरी भ्रूण को माँ के शरीर के किस भाग से पोषण मिलता है? जब किसी बच्चे का जन्म होने से पूर्व उनका विकास जो है वो गर्भाशय में होती है, तो गर्भाशय में पूरा पोषक तत्व जो है वो कहाँ से प्राप्त होती है? भ्रूण को पोषक तत्व कहाँ से प्राप्त, क्योंकि उनको पोषक तत्व की आवश्यकता होती है, तो वो मिलता है प्लेसेंटा से। ठीक है, एक उत्तम ऊर्जा के स्रोत की क्या विशेषता है? तो उत्तम क्या होता है कि प्रति इकाई क्षेत्र पर अधिक कार्य करे। उत्तम ऊर्जा स्रोत का मतलब होता है वैसा ऊर्जा स्रोत जो काफी ज्यादा हेल्पफुल रहता है, तो जो कम क्षेत्रफल पर अधिक कार्य करे, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। लास्ट तीन सवाल है, चलिए इसे भी देख लेते हैं। लिखा है पवन ऊर्जा का उपयोग करने के लिए पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए? शायद आप लोग को ये पता होना चाहिए, इससे पहले हम आप लोग को बताए भी थे कि पवन का जो स्पीड है वो कम से कम पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा होना चाहिए। अगर पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा है तो वह जो है पवन ऊर्जा जो है कार्य करती है, इससे कम होने पर वो रोटेट नहीं करवा पाता उसके ब्लेड्स को। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन समाप्य ऊर्जा? समाप्य का मतलब होता है जो समाप्त होती है। सौर ऊर्जा कभी समाप्त नहीं हो सकता है, नाभिकीय ऊर्जा वो भी खत्म नहीं हो सकता है, ज्वारीय ऊर्जा वो भी खत्म नहीं होगा, तो कौन खत्म हो सकता है? कोयला। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है, <clears throat> पराग कोश में होता है। ठीक है, परागकोश में क्या पाया जाता है? तो परागकोश में जो है परागकण पाया जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका चालीस का ऑप्शन नंबर डी। ये कुल मिलाकर हम लोगों ने ये चालीस क्वेश्चन देखे। इसके बाद हम लोग जो दूसरा वीडियो अपलोड करेंगे जिसमें ऑब्जेक्टिव का ही साइंस का लगभग और भी चालीस चालीस क्वेश्चन करके दिया हुआ रहेगा। ये सारा जो क्वेश्चन है वो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो एक बार ज़रूर देख लें और हमारे ग्रुप के साथ बने हुए रहें। धन्यवाद, जय हिंद।